सब्सक्राइब कीजिए Teacher Education चैनल को और साथ ही दबाइए बेल आइकन को एजुकेशन संबंधित वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
गुड इवनिंग दोस्तों, हमारे YouTube channel Teacher Education में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं 505 कोर्स का आंसर जो हम लोगों के परीक्षा में पूछे गए थे, उसमें जो 10 Objective क्वेश्चन थे उसके आंसर बताने वाला हूं। तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखते रहिए और सारे क्वेश्चंस का आंसर आप देख सकते हैं जो 100% सही है, और इससे आप अपने क्वेश्चन में लिखे गए आंसर का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपने कितना सही और कितना गलत बनाया था। तो दोस्तों, आप स्क्रीन पर देख सकते हैं एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है। ये क्वेश्चन बिहार स्टेट का है, 505 कोर्स के सेट सी। इससे पहले हम लोगों ने सेट ए का आंसर आप लोगों को बता दिया है, उसकी वीडियो आप लोगों ने अगर नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जा करके 504 और 505 के सेट ए का आंसर आप देख सकते हैं। ये सेट सी है, इसका पहला प्रश्न आप लोगों को सामने स्क्रीन पे है। मैं यहाँ पे हिंदी में पढ़ूंगा और इसका आंसर को जो है वो एक्सप्लेन नहीं करूँगा, क्योंकि एक्सप्लेन जो है मैंने सेट ए में कर दिया है। तो कुछ कुछ क्वेश्चन जो अलग थे उसका आंसर मैं आप लोगों को बता दे रहा हूँ। यहाँ पे सबसे पहला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्राकृतिक पर्यावरण का एक भाग है? सड़कें, ऊंची इमारतें, किले। दोस्तों यहाँ पे एक कॉमन सेंस से भी आप क्वेश्चन बना सकते हैं, इसमें कुछ ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। इसका सही आंसर है नदियाँ। प्राकृतिक संसाधन, सिर्फ नदी ही इसमें एक ऐसा है जो प्राकृतिक है, बाकी सारी चीज़ जो है वो मानव निर्मित है। आगे आते हैं दूसरे सवाल पे, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 के संदर्भ में पर्यावरण अध्ययन के शिक्षण का एक उद्देश्य नहीं है? यहाँ पे दोस्तों ये भी ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है। यहाँ पे ए, बी और सी अगर आप देखते हैं तो ए, बी, सी तीनों में आपका आंसर जो है वो गलत दिया हुआ है। इसका सही आंसर आपका सी में है। सॉरी, ए, बी, डी तीनों गलत है और सॉरी आंसर जो इसका सही है वो सी में है। रट्टा लगवाकर बच्चों को अवधारणा का अधिगम करवाना, ये राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 के संदर्भ में यह शिक्षण का एक उद्देश्य नहीं है। तीसरा सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा किसी मूल्य निर्धारण उपकरण की विशेषता नहीं है? वैधता, लचीलापन, कठिनाई का निम्न स्तर, विश्वसनीयता। यहाँ पे जो क्वेश्चन में आप देख रहे हैं, यहाँ पर इसने बी टिक किया हुआ है जो कि ये गलत है। इसका सही आंसर है सी। अभी तक के तीनों आंसर हम लोगों ने बताया और तीनों का ऑप्शन सी ही है। कठिनाई का निम्न स्तर इसका सही जवाब है। चौथे सवाल की तरफ आ जाते हैं और चौथा सवाल पढ़ लेते हैं कि निम्नलिखित में से किस कथन का राष्ट्रीय पाठ्यक्रम रूपरेखा 2005 के द्वारा जोर नहीं दिया गया। इसका भी जो सही आंसर है वो सी है। अभी तक चार प्रश्न है, चारों प्रश्न के आंसर सी आए थे। आगे देखते हैं आगे क्या होता है। ये पांचवा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा क्रियाकलाप अधिगम के लिए आकलन के लिए उपयुक्त है? इसका सही आंसर है दोस्तों ए, कक्षा में क्रियाकलाप करते समय शिक्षार्थियों का अवलोकन करना, हालांकि इसमें जो है नई अवधारणा पढ़ने से, पढ़ाने से पूर्व कक्षा में परिचायक प्रश्न पूछना, ये भी बहुत सारे लोगों ने किया है और इसको भी हम लोग मतलब बहुत ही ज़्यादा का डिफरेंट नहीं है दोस्तों, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है ये, लेकिन इसमें जो आंसर होगा उसका सही ए है। अब हम लोग आते हैं छठे सवाल की तरफ। छठा सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सहयोगी अधिगम में नहीं होता है? इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, बच्चे एक ही विषय के दायरे में रहते हैं, ये ऑप्शन इसका नहीं होता है, यानी कि ये ऑप्शन सही है। क्वेश्चन में अधिगम में नहीं होता है, यानी बच्चे एक ही विषय के दायरे में सिर्फ नहीं रहते हैं, बल्कि हर विषय को सहयोगी अधिगम के द्वारा पढ़ाया और देखा जाता है। आगे आते हैं नेक्स्ट सवाल की तरफ। सातवां सवाल जो है यहाँ पे कि पर्यावरण अध्ययन पढ़ाते समय एक बच्चे ने प्रश्न पूछा जिसका उत्तर शिक्षिका के पास नहीं था। यह दोस्तों सातवां प्रश्न है, इसमें बहुत सारे लोगों ने गलती की है। मैं यहाँ पे आप लोगों को बताने वाला हूँ। शिक्षिका ने बच्चों को कहा कि उसके पास इस प्रश्न का उत्तर नहीं है, परंतु वह उत्तर ढूंढने का प्रयास करेगी। यह दर्शाता है कि शिक्षिका खाली जगह की भूमिका निभा रही है। दोस्तों यहाँ पे जो क्वेश्चन का आंसर है वो है इसका सही जवाब डी, यानी यहाँ पे जो सह शिक्षिका है वो एक सहपाठी की भूमिका निभा रही है। इसका अंग्रेजी जब देखेंगे तो को लर्नर होता है। सहपाठी यहाँ पर फ्रेंड के बारे में नहीं बोला जा रहा है, यहाँ पे दोस्त के बारे में नहीं बोला जा रहा है, बल्कि को लर्नर जो साथ में मिलकर सीखने वाली हो या सीखने वाला हो। चूँकि शिक्षक को उसका आंसर नहीं पता था, इसीलिए वो क्वेश्चन को खोजेगी, उसका आंसर पढ़ेगी, जब उसको पता चल जाएगा तो फिर बच्चों को बताएगी। तो यहाँ पे एक जो है वो को लर्नर का भूमिका में निभा रही है वो। इसका सही जवाब है डी, जो बहुत सारे लोगों ने गलत इसका आंसर दिया है। उसके बाद आ जाते हैं आठवें नंबर पे, निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण के द्वारा सीखना का एक उदाहरण है? इसका जवाब लगभग सभी लोगों ने सही बनाया है और इसका जवाब जो है वो है बी। बी इसका सही जवाब है। ये पीडीएफ थोड़ी सी तिरछा है, इसलिए यहाँ पे इसको सर्किल करने नहीं बन रहा है, स्क्वायर नहीं करने बन रहा है। एक तालाब के पास जाकर उसमें पाए जाने वाले विभिन्न प्रकार के पौधों एवं जंतुओं का परीक्षण करना, ये पर्यावरण के द्वारा सीखने का एक उदाहरण है। बाकी जो है वो दोस्तों पर्यावरण के अंतर्गत नहीं आता है, जैसे कक्षा में एक चार्ट को दिखाकर, कक्षा में शिक्षक का भाषण सुनना, ये सब जो है पर्यावरण के द्वारा सीखना नहीं होता है। उसके बाद आते हैं नौवें सवाल की तरफ। लिखा है कि कक्षा पाँच के शिक्षार्थी अपने शहर के कूड़े के निपटारे की समस्या पर छोटे समूहों में चर्चा कर रहे हैं। चर्चा में सभी प्रतिभागी सक्रिय रूप से भाग ले रहे हैं और समस्या का समाधान ढूंढ रहे हैं। अंत में वे समूह की रिपोर्ट बनाकर कक्षा के सामने प्रस्तुत करेंगे। शिक्षक उनका मार्गदर्शक बना हुआ है। शिक्षक के द्वारा किस विधि का प्रयोग किया जा रहा है? यहाँ पे जो इसका ऑप्शन सही है वो है समस्या समाधान विधि, यानी कि ऑप्शन सी। यहाँ पे जो है वो समस्या समाधान विधि की जा रही है। तो ये हो गए हालांकि दोस्तों इसमें जो है एक बात और आप लोगों को बता दूं कि इसमें डी भी सही हो सकता है, क्योंकि ये दोनों जो चीज़ है वो काफ़ी मिलता जुलता है। जब बच्चे छोटे छोटे समूहों में, जब ऐसा अधिगम होता है जब बच्चों को छोटे छोटे समूहों में बांट दिया जाता है, उन्हें कोई उद्देश्य दिया जाता है, तो वैसे जो है वो समूह चर्चा के अंतर्गत आता है। लेकिन चूंकि यहाँ पर समस्या का समाधान भी ढूंढ रहे हैं तो इस हिसाब से ये समस्या समाधान विधि होना चाहिए। हालांकि डी भी इसका सही जवाब हो सकता है, बहुत ही ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, इसमें कुछ कहा नहीं आ सकता है। लेकिन इसमें सी और डी दोनों जो लोग मारे हैं वो इत्मीनान रहे। हो सकता है कि कॉपी जांच करने वाला भी थोड़ा कंफ्यूज रहे, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है। तो यहाँ पे जो आंसर है सी और डी दोनों हम लोग को फिफ्टी फिफ्टी लगता है, इसमें कुछ कहा नहीं जा सकता है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है जो आखिरी क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा पर्यावरण की एक विशेषता नहीं है। इसका सही जवाब है ऑप्शन सी निष्क्रिय। यहाँ पे हम लोगों ने दस प्रश्न का उत्तर दे दिया है, सिर्फ सिर्फ इसमें कंफ्यूजन है, इसमें समस्या समाधान विधि भी हो सकता है, सामूहिक परिचर्चा विधि भी हो सकता है। यह काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है, इस पर चर्चा नहीं कर सकते हैं। लेकिन ज़्यादातर चांसेस है दोस्तों कि ये इसका जो सही जवाब है वो ऑप्शन डी ही होगा, सामूहिक परिचर्चा विधि, क्योंकि बच्चे जो है छोटे समूह में चर्चा कर रहे हैं और जब समूह विधि आप पढ़ेंगे तो उसमें यही होता है कि बच्चे जो है वो छोटे छोटे समूहों में चर्चा करते हैं और उनको कोई उद्देश्य दिया जाता है। तो यहाँ पे डी भी इसका जवाब हो सकता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने दस प्रश्न का उत्तर दे दिया है और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और इसे शेयर कर दें ताकि सभी लोगों को पता चल जाए ये सेट सी है, बिहार स्टेट का क्वेश्चन है। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को दबाते हुए जाएँ। और फिर मिलेंगे दोस्तों हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।